मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम की नगरी में वर्ष भर त्योहार के मौके पर शुभ कार्य व धार्मिक अनुष्ठान होते रहते हैं, लेकिन Pitrupaksha लगते ही वर्ष में पंद्रह दिन के लिए यह सभी शुभ कार्य रुक जाते हैं। Pitrupaksha के मौके पर अपने पूर्वजों की मोक्ष की प्राप्ति के लिए श्राद्ध और तर्पण करने का कार्य करते हैं। Pitrupaksha पर वैसे तो Gaya में तर्पण और श्राद्ध करने का महत्व माना जाता है, लेकिन पौराणिक कथाओं के अनुसार धार्मिक नगरी Ayodhya में भी अपने पूर्वजों को जल से तर्पण देने और श्राद्ध करने से आत्मा की शांति के साथ मोक्ष की प्राप्ति होती है। इसी मनोकामना को लेकर लोग सरयू नदी में Pind Daan करने से अपने दिवंगत माता पिता और पूर्वजों की आत्मा की शांति के लिए Ayodhya आते हैं। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार Ayodhya में दो प्रमुख स्थान भरत कुंड व सहस्त्रधारा लक्ष्मण घाट हैं, क्योंकि सहस्त्रधारा लक्ष्मण घाट के पास ही भगवान लक्ष्मण ने अपना प्राण त्यागा था। जब भगवान श्री राम को मालूम हुआ कि लक्ष्मण ने अपने प्राण त्याग दिए तो भगवान श्री राम वहां पर गए और वहां पर गुरु वशिष्ठ ने कहा कि अब इनका शरीर तो नहीं है, लेकिन अब उनकी आत्मा की शांति के लिए Pind Daan करिए। साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि आज से जो भी व्यक्ति इस स्थान पर Pind Daan करेगा उसके पूर्वजों की आत्मा को शांति मिलेगी और वह सीधे स्वर्ग में प्रस्थान करेंगे।
क्या नाम है आपका?
जगदम्बा शरण तिवारी।
अच्छा, यहाँ बहुत भीड़ है, Pitrupaksha शुरू हो गया है, काफ़ी भीड़ है यहाँ पे। क्या महत्ता है Ayodhya की?
हाँ, ये Ayodhya तीर्थ स्थान है, भगवान राम जी ने यहाँ पे अवतार लिया है।
जो हाँ
ये महान नगरी है।
हम्म Pind Daan का क्या वो है महत्व?
सरयू अपने पितरों को सभी प्रथम पिंड यहाँ होता है, यहाँ प्रथम पिंड होता है।
प्रथम पिंड यहाँ होता है।
इसके बाद फिर भरत कुंड होता है, फिर काशी में होता है, प्रयाग में होता है, Gaya में होता है। हाँ, ये प्रथम पिंड यहाँ पे।
अच्छा, लगभग कितने लोग डेली आते होंगे इस समय यहाँ पे?
अरे यहाँ।
अभी यहाँ हजारों की संख्या में आते जाते रहते हैं।
जी,
हाँ, और इधर तो कुछ कम है, आगे तो बहुत भीड़ लगी हुई है पुल के पास में। ये सब Pind Daan करने के लिए आए हुए हर जगह।
और कहाँ कहाँ से लोग आते होंगे लगभग? जी, यहाँ काफ़ी भीड़ है, काफ़ी लोग आए हैं देश के कोने कोने से, तो थोड़ा बताएंगे इसके बारे में, इसकी महत्ता क्या है?
इसकी महत्ता ये है कि यहाँ पे Pind Daan किया जाता है।
जी जी।
और ये स्थान इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि यहाँ पे भरत जी ने चौदह वर्ष तक राम जी का खड़ाऊ लेकर तपस्या किया था। राम जी को जब वनवास हो गया था तो भरत जी यहीं पे जो है उनका खड़ाऊ ला करके चित्रकूट से और यहीं भरत कुंड पे बैठ करके उन्होंने तपस्या किया था, इसीलिए ये स्थान जो है महत्वपूर्ण है।
तो लोग यहाँ मतलब Pind Daan करते हैं आकर के। लगभग कितने लोग आते होंगे पर दिन Pitrupaksha के महीने में?
यहाँ Pitrupaksha के महीने में कम से कम बीस हज़ार लोग डेली आते हैं। अभी सुबह का टाइम है और शाम तक यही क्रम चलेगा लगातार।